Hello friends, welcome to the Exam Hacker YouTube channel. दोस्तों, आज हम लोग यहाँ पे क्या डिस्कस करने वाले हैं? आज यहाँ पे हम लोग डिस्कस करेंगे कि जो फिजिकल weathering होती है उसका क्या-क्या प्रोसेसेस हैं, ठीक है। तो किस प्रोसेसेस से हमारी फिजिकल weathering होती है, वेरियस प्रोसेस को हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। तो ये जो क्वेश्चन है दोस्तों, ये हमारे UPPCS 2019 के geography ऑप्शनल पेपर वन में पूछा गया था और इस क्वेश्चन को आप जियोमॉर्फोलॉजी जो सेक्शन है उससे आप रिलेट कर सकते हैं। तो एक बार क्वेश्चन को रीड करते हैं, इसके बाद इसको हम लोग डिस्कस करेंगे। Examine various, various processes of physical weathering, भौतिक अपक्षय के विभिन्न प्रक्रियाओं की विवेचना कीजिए, ये हमारा क्वेश्चन है। तो यहाँ पे सिर्फ आपको फिजिकल weathering के बारे में पूछ रहा है, ठीक है। वैसे weathering की जो टाइप होती है उसमें हमारा फिजिकल weathering होती है और केमिकल weathering होती है और फिर बायोलॉजिकल weathering होती है, ठीक है। तो यहाँ पे सिर्फ आपको फिजिकल weathering पूछा है, कहीं कहीं पे फिजिकल weathering को मैकेनिकल weathering भी मेंशन करते हैं, या यहाँ पे अलग कहीं कहीं दिया होगा कि मैकेनिकल weathering अलग होती है, फिजिकल weathering अलग होती है, केमिकल weathering अलग होती है, बायोलॉजिकल अलग होती है, ठीक है। और कहीं कहीं पे आपको देखने मिलेंगे कि हमारी फिजिकल weathering और केमिकल weathering दो ही हमारी टाइप्स होते हैं। बायोलॉजिकल weathering भी हमारे एक तरफ से केमिकल weathering होता है कुछ पार्ट उसका, तो केमिकल weathering उसको ले लिया जाता है, और कुछ पार्ट बायोलॉजिकल weathering का जैसे रूट हमारे एक्सपेंशन होता है वो हमारे फिजिकल weathering में ले लेते हैं, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पे लेकिन क्वेश्चन में आपसे पूछ रहा है कि फिजिकल weathering की कौन-कौन सी डिफरेंस प्रोसेसेस हैं, उसको आपको यहाँ पे मेंशन करना है। तो I hope यहाँ पे क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा कि क्या यहाँ पे पूछ रहा है। तो इस क्वेश्चन में इसको अटेम्प्ट करने से पहले आपको weathering का डेफिनेशन एक तरह से आप डेफिनेशन में दे देंगे तो हमारा वो सही रहेगा। जैसे यहाँ पे weathering को कैसे आप डिफाइन करेंगे, weathering क्या होती है, एक तरह से प्रोसेस है जिसमें क्या होती है, रॉक्स या मिनरल्स या दोनों ही, रॉक और मिनरल्स क्या होते हैं, डिसइंटीग्रेट होते हैं या डिकम्पोज होते हैं on the surface of earth, ठीक है। ये भी आपको मेंशन करना जरूरी है क्योंकि सरफेस ऑफ अर्थ पे ही हम यदि रॉक की जब डिसइंटीग्रेशन होती है, डिकम्पोजिशन होती है, तो उसको हम लोग weathering कहते हैं। इनसाइड अर्थ में यदि ऐसा कुछ होता है तो उसको हम लोग weathering नहीं बोलेंगे, ठीक है। और ये हमारा क्या होता है, आ, जब हमारी weathering होती है तो वेदर्ड वाले जो मटेरियल होते हैं उसका जो ओरिजिन है, यानी कि जहाँ पे रॉक था वहीं पे weathering होती है, कहीं और पे नहीं होती है, ठीक है। तो ये भी एक तरह से यहाँ पे एक पर्सपेक्टिव है। तो फिर से देख लें weathering क्या है। weathering एक प्रोसेस है जिसमें रॉक और मिनरल डिसइंटीग्रेट होता है या डिकम्पोज होता है on the surface of earth, और इस प्रोसेस में जो मटेरियल्स हैं उसका ओरिजिन हमारा चेंज नहीं होता है। इसको बोलते हैं हम weathering, सिंपल weathering. डिसइंटीग्रेशन हमारी किससे होती है? जनरली फिजिकल और मैकेनिकल वेदरिंग्स होती है, और कुछ बायोलॉजिकल के पार्ट होते हैं उसकी भी होती है, जैसे रूट एक्सपेंशन से। और केमिकल weathering हमारी डिकम्पोजिशन होती है रॉक्स की, ठीक है। तो यहाँ पे इनडायरेक्ट वे में दोनों ही मेंशन हो गया है। और weathering को ऐसे भी डिफाइन कर सकते हैं कि weathering एक तरह से प्रोसेस होती है, इसको हम सॉइल फॉर्मेशन प्रोसेस बोलते हैं, क्योंकि weathering के ही प्रोसेस से हमारी सॉइल फॉर्म होती है, ठीक है। तो इस तरह से आप weathering को डिफाइन कर सकते हैं। और weathering हमारी तीन टाइप की होती है, केमिकल, मैकेनिकल या फिजिकल और बायोलॉजिकल। अब फिजिकल weathering की बात करें, फिजिकल weathering किसे बोलते हैं? तो फिजिकल weathering एक तरह से आ, फिजिकल weathering हमारी एक तरह से weathering का पार्ट है, जिसमें क्या होती है कि इसमें मैकेनिकल डिसइंटीग्रेशन होता है, यानी कि कोई हमारी एक रॉक है वो हमारी छोटे छोटे पार्ट में टूट जाते हैं, ब्रेकिंग डाउन होती है मैकेनिकली या फिजिकली, ठीक है। लेकिन जब ब्रेकिंग डाउन होती है इस रॉक का, छोटे छोटे जब टुकड़े होते हैं तो इसके केमिकल कंपोजिशन चेंज नहीं होते हैं, ठीक है। जो इसका केमिकली कंपोजिशन होता है वो भी इसी में होता है, इसमें भी होता है। तो केमिकल रासायनिक जो हमारी चेंजेस होते हैं वो हमारी नहीं होते हैं। तो इस टाइप की जब weathering होती है उसको बोलते हैं फिजिकल weathering, ठीक है। फिजिकली हमारी वो टूट जाती है छोटे छोटे टुकड़ों में, बट उसका केमिकल कंपोजिशन सेम होता है जो हमारी पेरेंट रॉक की होती है, वो भी हमारी डिसइंटीग्रेटेड जो हमारे रॉक होते हैं उसका भी हमारी सेम होता है। तो इस टाइप की weathering को हम बोलते हैं फिजिकल weathering, ठीक है। और फिजिकल weathering की जो प्रोसेस है वो हमारी मेजर आप देख सकते हो, हमारे पास यहाँ पे मैंने मेंशन किया है पांच प्रोसेस हमारी हैं, इसकी वजह से हमारी फिजिकल weathering होती है। एक्सफोलिएशन या ओनियन स्किन जैसा हमारी होती है, इसको हिंदी में बोलते हैं अपसल्कन, ठीक है, या प्याज त्वचा। दूसरी हमारी है फ्रोस्ट weathering, तुषारी अपक्षय। तीसरी हमारी मास फ्रेगमेंटेशन, पिंड विच्छेदन। चौथी हमारी फ्रिक्शन या कहीं कहीं पे एब्रेशन और एट्रिशन मेंशन किया हुआ है, जो कि आपको डिजर्ट वाली जो एटमॉस्फेयर है वहाँ पे देखने को मिलती है, घर्षण और एट्रिशन या गुरुत्वाकर्षण बल से भी होती है। फिर हमारा रूट एक्सटेंशन, जड़ विस्तार, ठीक है। रूट रूट एक्सटेंशन को कहीं कहीं पे आपने देखा होगा कि बायोलॉजिकल weathering का पार्ट माना गया है, वो भी सही है, बायोलॉजिकल weathering का पार्ट तो है ही, बट हमारे इसको हम फिजिकल weathering में भी ले सकते हैं रूट एक्सटेंशन को।
तो एक एक करके डिस्कस करते हैं। एक्सफोलिएशन क्या होती है? एक्सफोलिएशन यहाँ पे जैसे कि ब्रैकेट में मेंशन है कि ओनियन के स्किन जैसा होता है, यानी कि ओनियन की जो परतें होती हैं लेयर टू लेयर, तो उस टाइप की ये हमारी weathering होती है, उसको बोलते हैं एक्सफोलिएशन। अब देखो होता क्या है, जनरली आप देखो कि रॉक क्या होती है, रॉक एक तरह से आ, आ, सुचालक एक तरह से नहीं होती है, ठीक है, ये हमारे तापमान की कुचालक होती हैं, ठीक है, बैड कंडक्टर होती है जनरली। वैसे तो इसमें हमारे पास मटेरियल्स होते हैं, आयरन का भी कंटेंट, बट जनरली हम यहाँ पे देखते हैं कुचालक होते हैं। तो इसकी वजह से क्या होती है कि जब बहुत ज़्यादा इंटेंस हीटिंग होती है दिन में, ठीक है, दिन में इंटेंस हीटिंग होती है, तो उसकी वजह से क्या होता है कि जो बाहर की परतें हैं, बाहर की परतें हैं वो क्या होती है, बहुत तेज़ी से गर्म हो जाती है, और फिर ये रात में मान लो कूलिंग होती है तो बहुत तेज़ी से ठंडी भी होती है। उसके चलते क्या होती है, बाहर की परतें क्या होती है, एक तरह से पपड़ी जैसा जो हमारी आ, जो थिनर सीट होती है वो हमारी निकलती जाती है, ठीक है। आप देखेंगे पत्थर के ऊपर जो पपड़ी जो निकलती है वो हमारी होती है एक्सफोलिएशन। तो ये हमारी क्या होती है कि जो चट्टानें कुचालक होती है उसकी वजह से इंटेंस हीटिंग होती है, तो बाहर की पपड़ी ज़्यादा एक्सपेंड करता है, कॉन्ट्रैक्ट करता है, तो हमारी पपड़ी निकलती है, उसको बोलते हैं एक्सफोलिएशन। तो इस टाइप की weathering होती है। दूसरी हमारी होगी फ्रोस्ट weathering. फ्रोस्ट weathering क्या होती है, जनरली आपको ये हमारी जहाँ पे टेम्परेट हमारी क्लाइमेट है वहाँ पे देखने को मिलते हैं। आ, ये कैसे होता है, मान लो हमारी रॉक है, रॉक में हमारी क्रैक है, ठीक है, क्रैक है, तो यहाँ पे क्या होंगी कि समर के सीजन में पानी यहाँ पे आके जमा हो जाएगा, और जैसे ही विंटर आएगी तो पानी क्या होगा, यहाँ पे बर्फ़ बन जाएगा। और आपको पता है कि सेम अमाउंट की जो वाटर होती है जब बर्फ़ बनती है तो उसकी जो आयतन होती है, वॉल्यूम होती है, वो हमारी बढ़ जाती है, ठीक है, टेन परसेंट के आसपास इंक्रीमेंट होता है। तो इसका जब बर्फ़ बनेगा तो इसकी जो आयतन है या हमारी जो वॉल्यूम है वो हमारी बढ़ जाती है। उसकी वजह से क्या होती है, जो रॉक की जो गैपिंग होती है वो भी हमारी बढ़ जाती है, और ऐसे करते करते आ, क्या होती है, रॉक हमारी डिसइंटीग्रेट करती है, इसको बोलते हैं फ्रोस्ट weathering, ठीक है। तीसरी हमारी हो गई मास फ्रेगमेंटेशन। मास फ्रेगमेंटेशन क्या होती है, जब बड़ी रॉक क्या होती है छोटे छोटे रॉक में टूट जाती है। ऐसे टूटती है, मान लो कि अगेन मान लो डिजर्ट वाली इन्वायरमेंट है या जहाँ पे ट्रॉपिकल इन्वायरमेंट है, वहाँ पे क्या होती है कि दिन के समय में बहुत ज़्यादा टेम्परेचर हाई हो जाते हैं और रात में अचानक वहाँ पे बहुत ज़्यादा कूलिंग होती है, ठीक है। तो इस तरह से कूलिंग और हीटिंग की वजह से क्या होते हैं कि हमारे एक्सपेंशन और कंट्रेक्शन ये होता रहता है, उसकी वजह से बार बार ये रिपीट होता है, तो हमारी यहाँ पे मास फ्रेगमेंटेशन हो जाती है, पत्थर जो होते हैं वो हमारी टूट जाते हैं। ये भी हमारी एक weathering का पार्ट है। फिर हमारी चौथी जो है यहाँ पे एब्रेशन या फ्रिक्शन और एट्रिशन, इसके अलावा यहाँ पे ग्रेविटेशनल फोर्स भी आप इंक्लूड कर सकते हो इसी कैटेगरी में। अब देखो होती क्या है, मान लो एक रॉक है, रॉक इस तरह से यहाँ पे आ, लोकेटेड है, यहाँ पे ग्रेविटेशनल पुल लग रहा है, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे टेम्परेचर और अदर जो क्लाइमेटिक कंडीशन है वो तो अप्लाई हो ही रहे हैं, लेकिन यहाँ पे पोर्शन थोड़ा सा यदि वीक होगा तो ग्रेविटेशनल फोर्स से क्या कहें टूट जाएँगे, धीमे धीमे ग्रेविटेशनल पुलिंग हो गई। ये भी एक तरह से एग्जाम्पल है weathering का। इसके अलावा एब्रेशन और एट्रिशन, मान लो हमारी डिजर्ट वाले इन्वायरमेंट में जो बालू के कण हैं, बड़े-बड़े जो बालू के कण हैं वो हमारी हवा की, हवा में मिल जाते हैं, हवा के साथ बहने लगते हैं। तो हवा के साथ बहने से आपस में वहाँ पे फ्रिक्शन होता है, यानी रगड़ रगड़ाव होता है, ठीक है। उसकी वजह से बड़े जो पार्टिकल होते हैं छोटे-छोटे पार्टिकल में टूटने लगते हैं। ये भी हमारी एक तरह से weathering का एग्जाम्पल है। तो हमारा फ्रिक्शन, एट्रिशन और ग्रेविटेशनल फोर्स, ये भी हमारी weathering को बढ़ावा देती है। तो ये भी एक तरह से प्रोसेस है। फिर हमारी पांचवी जो टाइप है रूट एक्सटेंशन। रूट एक्सटेंशन में क्या होती है कि मान लो एक पत्थर है, पत्थर क्रैक्ड है, ठीक है, क्रैकिंग हुआ है, तो यहाँ पे मान लो बड़े बड़े पेड़ यहाँ पे हो गए, पेड़ का रूट यहाँ पे जब जाएगा तो रूट क्या होता है, रूट तो एक बार मान चला गया, ठीक है, लेकिन पेड़ जैसे जैसे बड़ा होने लगता है तो रूट उसकी क्या होती है, इसकी विड्थ जो होती है वो बढ़ने लगती है। विड्थ, विड्थ जब बढ़ेगी तो पत्थर वहाँ पे टूट जाते हैं, ठीक है। आपने देखा होगा कि आ, कहीं पे सीमेंटेड चबूतरा होता है, वहाँ पे नीम के पेड़ या पीपल के पेड़ होते हैं, तो बाद में चबूतरा टूट जाता है। तो भी एक तरह से रूट एक्सटेंशन का एग्जाम्पल है weathering का। इस तरह से पत्थरों में भी, सेल में भी होता है। तो हमारे फिजिकल weathering का प्रोसेसेस हैं। इसको अच्छे से इमेज की सहायता से आप दर्शा सकते हो। यहाँ पे मैंने ट्राई किया हुआ है। आ, पहला हमारा पर फ्रोस्ट weathering, यहाँ पे देखो ये हमारी क्रैक्ड रॉक है, यहाँ पे पानी आया, आ, ये हमारी समर सीजन में, विंटर में यहाँ पे आइस हो गया। इस तरह से साइकिल जब रिपीट होती है तो ये हमारा जो रॉक होता है वो हमारी टूट जाता है, weathering हो जाती है। ये दूसरी यहाँ पे एक्सफोलिएशन, यहाँ पे एक रॉक था तो यहाँ पे अपर पार्ट में क्या हो गया, थर्मल एक्सपेंशन और कॉन्ट्रेक्शन हुआ, तो पपड़ी टाइप का इस तरह से हमारा निकल कर रहा है, इसको बोलते हैं एक्सफोलिएशन। और मास फ्रेगमेंटेशन में यहाँ पे आप देख सकते हैं रॉक है, ये धीमे धीमे हमारी डे और नाइट का जो हमारे टेम्परेचर है अप डाउन होने की वजह से यहाँ पे छोटे छोटे टुकड़े में चेंज हो गया, इसको बोलते हैं पी, पिंड विच्छेदन। तो इस तरह से आप इमेज की सहायता से आप इसको दर्शा सकते हैं, ठीक है। तो ये रहा दोस्तों, आज हम लोग डिस्कस किए weathering में, स्पेशली हम लोग फिजिकल weathering को डिस्कस किए। और फिजिकल weathering में भी डिफरेंट जो हमारी प्रोसेसेस हैं फिजिकल weathering का, उसको हम लोग यहाँ पे डिस्कस किए। तो I hope यहाँ पे जो हम लोग आज डिस्कस किए हैं आपको समझ में आए होंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching. यदि कोई पॉइंट यहाँ पे मिस हो गया हो या कुछ इसमें एडिशन करना चाहते हो तो प्लीज़ आप कमेंट करके ज़रूर उसको शेयर कीजिएगा। Thank you for watching. मिलते हैं अगले, अगले दिन न्यू टॉपिक के साथ। Thank you.